Hello friends, मैं राजीव और RAJEEV KITCHEN INFO में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कद्दू कोफ्ता। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। कद्दू कोफ्ता बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने एक कद्दू लिया है, उसे दो टुकड़ों में बांटा है, जो कि हमने आधे टुकड़े को कद्दू कोफ्ता बनाया है, क्योंकि हमारे पास जो कद्दू था वो बहुत बड़े साइज़ का था, तो उसे आधा हमने काट के रख लिया है, आधे का हमने बनाया है। इसे अब छीलेंगे। छीलने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में करके इसे कद्दूकस करेंगे। तो हमने सारे कद्दू का कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसका पानी निकालेंगे हाथों के सहारे निचोड़ के। आप चाहे तो किसी कपड़े में भी निचोड़ के निकाल सकते हैं। इसका पानी निकालने का मेन रीज़न यही है फ्रेंड्स कि हम बेसन जब इसमें डालेंगे तो ज़्यादा गीला हो जाएगा, इसीलिए हम पानी निकाल लेंगे इसका, नहीं तो फिर हम इसके कोफ्ते अच्छे से नहीं बना पाएंगे। तो इसी तरह से हमने सारे कद्दू का पानी निकाल लिया निचोड़ के। तो हमारा निकल चुका है सारा पानी। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज हमने बारीक बारीक काटा है, हमने तीन से चार प्याज लिया है और छः से सात हरी मिर्च। आप आपको तीखा खाना पसंद हो तो अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं तीखा, मिर्ची कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें बेसन डालेंगे। बेसन थोड़े थोड़े करके डालना है फ्रेंड्स इसमें, क्योंकि एक बार डालेंगे तो फिर ज़्यादा या कम हो जाएगा। इसमें अब मसाले डालेंगे। हमने आधी चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी डाला है और आधी चम्मच से थोड़ी सी कम हमने सब्ज़ी मसाला डाला है। और थोड़ी सी हमने गरम मसाला का प्रयोग किया यहाँ पे, भी आधी चम्मच से थोड़ी सी कम। और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे हाथों के सहारे।
कद्दू में हम कद्दू का हमने जो पानी निकाला था उसका बेनिफिट यहीं पे है, नहीं तो अभी ज़्यादा बेसन हमें डालना पड़ता। तो आप बेसन को थोड़ा थोड़ा करके डाल के इसका एक डो तैयार करें। जिस तरह से आप प्याजू बनाते हैं उस टाइप का डो बनाएं इसका। तो हमारा डो फाइनली तैयार हो गया है। अब इसमें लास्ट में हम जब इसको फ्राई करने लगे तो उसमें नमक डालेंगे, नमक डाल के मिलाएंगे। अब हम इसका गोला तैयार करेंगे। जिस तरह से हम प्याजू बनाते हैं तो प्याजू को हम गोल नहीं करते हैं, बस इसको सिर्फ गोल करना है। और इसी तरह से हमने सारे डो को इसी तरह से गोल गोल करके रख लिया है। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल हमने लगभग सौ ग्राम के आसपास डाला है फ्रेंड्स, क्योंकि इसकी ग्रेवी भी हमें बनानी है इसे फ्राई करने के बाद। तो इसे तेज़ फ्लेम पे डालेंगे और डालने के बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे ताकि हमारा अच्छे से पक जाए और बीच में कच्चा ना रह पाए, नहीं तो फिर कच्चा रहने से वो बेसन वाली स्वाद आएगी। ये कद्दू कोफ्ता फ्रेंड्स बहुत ही लाजवाब रेसिपी है और खाने में तो इसका कोई जोर ही नहीं है, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो देखिए हमारा एक तरफ अच्छे से पक चुका है और इसे हम फिर पलट देंगे ताकि अच्छे से दोनों साइड चारों तरफ पक जाए। तो सारे कोफ्ता का जो गोला हमने तैयार किया है तो फाइनली लगभग हमारा पक चुका है। कोफ्ते को डालते समय तेज़ फ्लेम पे डालेंगे और इसे जब पकाएंगे तो लो टू मीडियम फ्लेम पे, ताकि ये हमारा अच्छे से पक जाए। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। उसके लिए हमारा जो तेल इसमें बचा है उसी में थोड़ी सी जीरा डालेंगे और प्याज, अदरक, लहसुन का हमने जो पेस्ट तैयार किया था, तो इसमें प्याज हमने चार से पाँच प्याज का पेस्ट तैयार किया है और अदरक लगभग दो इंच का टुकड़ा और दस से बारह लहसुन की कलियां, इन सबको हमारे मिक्सी जार में हमने पीस लिया था। और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसे मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर इस्तेमाल किया है और एक चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच के आसपास सब्जी मसाला का प्रयोग किया है। और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ी सी पानी डालेंगे फिर इसमें, ताकि मसाला हमारा अच्छे से भून जाए। मसाले को हम तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए हमारा मसाला पक चुका है। अब हम इसमें टमाटर का जो प्योरे तैयार किया था पेस्ट मिक्सी जार में, उसे डालेंगे। हमने दो बड़े साइज़ का टमाटर लिया था, उसी का पेस्ट है। आप चाहें तो यहाँ पे तेज़पत्ता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें, हमने अपने टेस्ट के हिसाब से डाला है। तो हमारा मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि जिस हिसाब से आपको ग्रेवी रखना हो आप अपने हिसाब से रखेंगे। तो हमारा ग्रेवी में उबाल आ चुका है। तो अब हम इसमें सारे टिक्की को डालेंगे, जो कद्दू का हमने टिक्की बनाया था, और इसे दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे। यहाँ पे हमने थोड़ी सी गरम मसाला का प्रयोग किया है। तो फ्रेंड्स फाइनली हमारा कद्दू कोफ्ता बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व के लिए प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर है और ग्रेवी भी हमने ठीक बनाई है, ठीक ठाक। आप ग्रेवी थोड़ा मोटा पतला भी आप कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। ये बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स, आप भी इसे अपने घर पे बनाएं।
इस टिक्की को हम तोड़ के देखते हैं कि इसके बीच का जो टेक्सचर वो कैसा है। अंदर से बहुत ही जूसी है फ्रेंड्स। एक टिक्की को हम तोड़ के देख रहे हैं, देखिए ये देखिए अंदर से बहुत ही जूसी है फ्रेंड्स और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे बनाएं और अपने परिवार को खिलाएं। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।